जय हिंद साथियों, सेंटर आर्म्ड पुलिस फोर्स, इसके अंदर काफ़ी सारी पोस्टों पर वैकेंसी निकली हुई हैं। जैसे आपकी स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, रेडियोग्राफर की है, फिजियोथेरेपिस्ट की है, Pharmacist की है, डाइटिशियन की है, ब्लड बैंक टेक्नीशियन की है, लैब टेक्नीशियन की है, ईसीजी टेक्नीशियन की है, डेंटल टेक्नीशियन की है, x ray technician, electrician, dialysis technician और भी बहुत सारी वैकेंसी हैं जो कि निकली है आपकी एआर यानी Assam Rifle के अंदर, बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अंदर, CRPF central reserve police force के अंदर, ITBP Indo Tibetan border police के अंदर और SSB सशस्त्र सीमा बल, इन सभी के अंदर जो है ये वैकेंसियां निकली हुई हैं। तो आज इस video में जो है मैं Pharmacist के बारे में आपको बताऊंगा और ये जो वैकेंसी की advertisement है इसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो यहाँ से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं इसको। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है या कोई चीज़ आपको समझ नहीं आई है तो वो हमसे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं, हम आपको आंसर दे देंगे। तो चलिए अभी इस नोटिफिकेशन को पढ़ लेते हैं। तो बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ कि कितनी पोस्ट हैं इनके अंदर Pharmacist की। एआर यानी Assam Rifle के अंदर निकली है वारंट ऑफिसर की Pharmacist के लिए 26 पोस्ट हैं। बीएसएफ के अंदर कोई भी पोस्ट नहीं है Pharmacist की, बाकी सारी पोस्ट हैं स्टाफ नर्स वगैरह की हैं, तो आप ये देख लेना डाउनलोड करके इसको। CRPF के अंदर जो है वो Pharmacist की 123 पोस्ट हैं। ITBP के अंदर Pharmacist की 11 पोस्ट हैं और SSB के अंदर एसआई यानी सब इंस्पेक्टर के लिए Pharmacist की एक पोस्ट है और एएसआई यानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर Pharmacist के लिए 19 पोस्ट हैं। और मैं इस वैकेंसी के बारे में आपको बता देता हूँ, जो रिटायर्ड पर्सनल हैं वही इस वैकेंसी को भर सकते हैं, यानी कि जो एक्स सर्विसमैन रह चुके हैं CAPF के अंदर यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के अंदर, तो वो इस वैकेंसी को भर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ये जॉब है और इसको भरने के लिए जो है ये पूरी रिक्वायरमेंट दे रखी है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, बस यही बताया है कि क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेंगी, क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, तो अगर कोई इंटरेस्टेड एक्स एम्प्लॉय है तो वो CRPF की साइट पर जाके इसको चेक कर सकता है। और इसको भरने के लिए एक्स एम्प्लॉय जो है उसको रिटर्न एप्लीकेशन एक सबमिट करनी होगी डीआईजी रिक्रूटमेंट CRPF को ईमेल आईडी के थ्रू। ईमेल आईडी यहाँ पर ये लिखी हुई है, मैं बता देता हूँ, D I G R E C T at the rate C R P F dot G O V dot in within three days of publication of advertisement. ठीक है, 3 दिन के अंदर अंदर करनी होगी, तो अभी भर लो आप। और इससे ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप CRPF की साइट पर चेक कर सकते हैं। बाकी ये जो विंडो advertisement निकली हुई है तो मैंने आपको बता दिया। अगर और भी कोई फोर्सेस से रिलेटेड वैकेंसीज आती हैं, Pharmacist के लिए हो चाहे स्टाफ नर्स वगैरह के लिए हो, तो वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी ये वैकेंसी आप हमारे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। बाकी video को लाइक कर देना, share कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर, अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो। धन्यवाद।